क्या दोस्तों आपका sbi बैंक का atm है या तो किसी भी बैंक का, और आपका atm जब आप बैंक में दोस्तों जाते हो या तो atm जो नियर बाई होता है वहाँ पर जाके आप पेमेंट विड्रॉ करने का कोशिश करते हो तो वहाँ पर लिखा आ रहा है कि your transaction has been declined due to pin change. तो इसका मतलब क्या है और इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हो? तो मेरे दोस्त ऐसा एरर तब आता है जब दोस्तों कभी-कभार टेक्निकल एरर भी होता है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, जैसे कि जनरेट पिन में क्लिक करो, atm में जाके अपना atm डालो, उसके बाद जनरेट पिन में क्लिक करो, उसके बाद एक क्या होगा, अपना बैंक अकाउंट डालना होगा, उसके बाद रजिस्टर मोबाइल नंबर डालना होगा और उसके बाद ओटीपी के तरह आए आ जाएगा आपका जो पिन है, एक टेम्पररी पिन जनरेट करके दे देगा बैंक की तरफ से, और वहाँ पर आपको ना वर्ड में लिखा रहेगा कि पासवर्ड क्या है आपका atm का, ठीक है, 4 डिजिट का आएगा। और उसके बाद क्या करना होगा, आपको चेंज करना होगा, ठीक है, 2-3 बार चेंज कर सकता अपना atm का पिन, ठीक है। कभी कभार टेक्निकल एरर के वजह से ऐसा होता है, तो आप अपना पिन चेंज कर लो, ठीक है। सेम पिन वापस मत डालना, कोई अलग सा पिन डाल देना, ठीक है। और बहुत सारे लोगों का ऑनलाइन भी ट्रांजैक्शन जब करते हैं उस टाइम भी उनका सेम एरर आता है, तो सब कुछ सॉल्व, सॉल्व हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों। तो आपको क्या करना होगा, अपना जो नियर बाई atm है वहाँ पर जाके पहले जनरेट पिन करना होगा और एक टेम्पररी वन टाइम पिन आएगा 24 आवर्स के लिए। तो उसके बाद साथ ही साथ आप चेंज पिन करके अपना वो जो टेम्पररी पिन है वो डाल के न्यू पिन जनरेट कर लेना दोस्तों, ठीक है। तो अगर आपको पिन जनरेट करना आता है तो आप वापस कर लो, ठीक हो जाएगा, मेरा बात मानो, हो जाएगा मेरे दोस्त, ठीक है। आपका क्या एरर आ रहा है मुझे समझ में आ गया है, ठीक है। आपका उस टाइम ही एरर आ रहा है ना, जब आप atm डालते हो और उसके बाद बैलेंस चेक करते हो तो एरर आता है, या तो पैसा विड्रॉ करने का कोशिश करते हो तब ऐसा एरर आता है। तो प्रोसेस जानते हैं आप। पहले आपको atm डालना है, उसके बाद बैंकिंग में क्लिक करना है, उसके बाद इंग्लिश सिलेक्ट करना है, उसके बाद आपको 2 डिजिट का नंबर डाल के येस करना है, उसके बाद आपका जो वन टाइम पिन आया है वो डालना है यहाँ पर। उसके बाद क्या करना है, चेंज पिन में क्लिक करना है, उसके बाद अपना यूनिक पिन डालना है यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। तो यूनिक पिन डालोगे, री एंटर करने के लिए कहा जाएगा, तो वापस सेम पिन डालना है और उसके बाद आपका पिन चेंज सक्सेसफुल लिखा आएगा। तो देख लो पिन चेंज सक्सेसफुल आएगा, तो जैसे ही आएगा तो आपका जो एरर है वो सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। और अगर आप भी हमारे साथ पैसा कमाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक है एक वीडियो का, तो जाके वो वीडियो पूरा देख सकते हो। तो उसमें हमने ऐसा तरीका बताया है जो ज़ीरो परसेंट लॉस है, ओनली Profit है।